नमस्कार। वैसे तो दान करने के लिए हमें किसी भी समय का इंतज़ार नहीं करना चाहिए, परंतु मकर संक्रांति के दिन दान का विशेष महत्व होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जब सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो शनिदेव की प्रिय वस्तुओं के दान से सूर्य भगवान की आप पर कृपा बनी रहती है। अतः मकर संक्रांति के दिन आप तिल या तिल से बनी वस्तुओं का खास तौर पर दान करें। इसके अलावा यदि आप राशि के अनुसार दान करेंगे तो विशेष पुण्य फल के साथ आपकी अभिष्ट मनोकामनाएं भी पूर्ण होगी। तो आइए अब हम जानते हैं कि राशि के अनुसार मकर संक्रांति के दिन हमें क्या दान करना चाहिए और सूर्य को अर्घ किस प्रकार देना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। सूर्य को अर्घ तांबे के लोटे में जल, तिल व गुड़, पीले पुष्प और हल्दी डालकर दे एवं मकर संक्रांति के दिन तिल, गुड़, मूंगफली, मच्छरदानी का दान करें व तांबे की वस्तु का दान तो अति उत्तम है। व आज के दिन आप पीली या लाल रंग की कंबल का दान करें। मेष राशि के जातक गाय को गुड़ भी अवश्य दें, इससे आपको कार्यों में सफलता मिलेगी। तो यह तो थी मेष राशि की बात। अब हम बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों को मकर संक्रांति के दिन सूर्य को अर्घ तांबे के लोटे में जल, सफ़ेद चंदन, दूध, सफ़ेद पुष्प, सफ़ेद तिल डालकर देना चाहिए। वो आज के दिन चांदी की वस्तु, सफ़ेद वस्त्र, सफ़ेद तिल व दही का दान करें। वह सफ़ेद या हल्के नीले रंग की कंबल का दान करना चाहिए। वृषभ राशि के जातक आज के दिन गाय को मीठे चावल खिलाएं, इससे आपकी बनाई गई महत्वपूर्ण योजनाएं प्रारंभ भी होगी और सफल भी। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के जातक जल में तिल, ध्रुवा व लाल पुष्प डालकर सूर्य को अर्घ दें। व पीले वस्त्र, मूंग दाल की खिचड़ी या फिर मूंग दाल और चावल का दान करें एवं लाल या केसरिया रंग की कंबल का दान करें। वह आज के दिन गाय को हरा चारा खिलाएं, इससे आपके धन लाभ के योग बनेंगे और मान सम्मान में भी वृद्धि होगी।
अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। मकर संक्रांति पर कर्क राशि के जातकों को जल में दूध, चावल, तिल मिलाकर सूर्य को अर्घ देना चाहिए। वह आज के दिन चावल, मिश्री, तिल, साबूदाना, सफ़ेद ऊनी वस्त्र का दान करें एवं सफ़ेद या हल्के गुलाबी या पीले रंग की कंबल का दान करना चाहिए। एवं मकर संक्रांति के दिन गाय को चावल में दूध और चीनी मिलाकर खिलाएं। इससे आपके कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होगी। सिंह राशि। सिंह राशि के जातक सूर्य को तांबे के लोटे में जल के साथ कुमकुम, लाल पुष्प व तिल डालकर अर्घ दें। व मकर संक्रांति पर तांबा, गेहूं, लाल वस्त्र, केसर का दान, लाल चंदन का दान करें एवं लाल कंबल का दान करना चाहिए। व गाय को रोटी अवश्य खिलाएं। इससे आपको नई उपलब्धियां और कामयाबी हासिल होगी। अब हम बात करते हैं कन्या राशि की। मकर संक्रांति के दिन कन्या राशि वालों को सूर्य को जल में तिल, ध्रुवा व पुष्प डालकर अर्घ देना चाहिए। व आज के दिन साबुत मूंग, हरे वस्त्र, तेल, उड़द दाल का दान करना चाहिए। वह हरी या पीले रंग की कंबल का दान करें एवं गाय को मूंग दाल की चावल की खिचड़ी खिलाएं या फिर भीगी हरी हुई मूंग खिलाएं। इससे आपका कार्य हेतु समय अनुकूल बनना शुरू हो जाएगा। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के जातक सूर्य को जल में सफ़ेद चंदन, दूध व चावल मिलाकर अर्घ दें। व आज के दिन सप्तदान, गुड़, शक्कर, सफ़ेद वस्त्र का दान करें तथा मकर संक्रांति के दिन सफ़ेद रंग की कंबल का दान करना चाहिए एवं गाय को चावल खिलाएं। इससे आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। आइए अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। मकर संक्रांति के दिन वृश्चिक राशि के जातक सूर्य को जल में कुमकुम व लाल पुष्प डालकर अर्घ दे व आज के दिन गुड़, लाल वस्त्र, साबूदाना, ऊनी वस्त्र का दान करना चाहिए व लाल कंबल का दान करें एवं गाय को गुड़ खिलाएं। इससे कार्यों में लाभ और यश की प्राप्ति होगी। धनु राशि। धनु राशि के जातक सूर्य को अर्घ जल में हल्दी, पीले पुष्प व तिल मिलाकर दे एवं मकर संक्रांति के दिन पीले वस्त्र, चने की दाल, हल्दी, तांबा एवं गुड़ का दान करना चाहिए व गाय को चने की दाल और केले खिलाएं। इससे आपको जीवन में मन चाही सफलता मिलेगी। अब हम बात करते हैं मकर राशि की। मकर संक्रांति के दिन मकर राशि के जातक सूर्य को अर्घ जल में काले तिल मिलाकर दे व मकर संक्रांति पर काले तिल, काले या नीले वस्त्र और पुस्तक का दान करें और काले कंबल का दान करना चाहिए। गाय को उड़द की खिचड़ी या भीगी उड़द की दाल खिलाएं। इससे आपके शत्रु परास्त होंगे, वो आपको मान सम्मान भी मिलेगा।
अब हम सुनते हैं कुंभ राशि के बारे में। कुंभ राशि के जातकों को सूर्य को अर्घ तांबे के लोटे में जल में नीले पुष्प, काले उड़द, काले तिल, शक्कर के कुछ दाने और सरसों के तेल की कुछ बूंदें डालकर देना चाहिए। एवं मकर संक्रांति के दिन घी, काली उड़द, साबुन, कंघी, नीले वस्त्र व तेल का दान करना चाहिए एवं आज के दिन काले या नीले कंबल का दान करें। गाय को उड़द की मीठी खिचड़ी भी खिलाएं, इससे आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। मीन राशि। मीन राशि के जातकों को सूर्य को अर्घ जल में लाल केसर मिलाकर देना चाहिए एवं आज के दिन पीली सरसों व केसर, गुड़, तिल, रेशमी वस्त्र एवं लाल कंबल का दान करना चाहिए तथा विशेष रूप से गाय को आज रोटी खिलानी चाहिए, इससे आपकी बुद्धिमत्ता में वृद्धि होगी। तो यह तो था हमारा राशि के अनुसार दान कि राशि के अनुसार हमें किस प्रकार सूर्य को अर्घ देना चाहिए और किस प्रकार की वस्तुओं का दान करना चाहिए। अब मैं आपसे यह बात करूंगी कि यदि कोई ग्रह आपका अनुकूल नहीं है तो ग्रहों के अशुभ प्रभाव को कम करने हेतु हमें ग्रहों से संबंधित किन वस्तुओं का दान करना चाहिए। तो आइए सुनते हैं। सूर्य ग्रह के कमज़ोर होने पर यदि आपकी जन्म कुंडली में सूर्य ग्रह कमज़ोर है तो आपको गेहूं, स्वर्ण, तांबा, गुड़, गाय, लाल वस्त्र, लाल फूल एवं लाल चंदन का दान करना। चंद्र ग्रह कमज़ोर होने पर चांदी, मोती, चावल, दूध, दही, खीर, कपूर एवं सफ़ेद वस्त्रों का दान करें। बुध ग्रह के कमज़ोर होने पर आप मूंग, हरी सब्जियां, हरी घास या हरे वस्त्रों का दान कीजिए। एवं यदि मंगल ग्रह कमज़ोर हैं तो आप मसूर, लाल वस्त्र, गेहूं, तांबा, लाल बैल, मीठे पोहे या गुड़ का दान करें। शुक्र ग्रह के कमज़ोर होने पर आप रेशमी वस्त्र, गाय, चावल, घी, दही, इत्र, शक्कर एवं सफ़ेद तिलों का दान कर सकते हैं। गुरु के कमज़ोर होने पर आप पीली मिठाई, केले, हल्दी, पीला धान, पीले वस्त्र एवं चने की दाल का दान कीजिए। शनि शनि ग्रह के कमज़ोर होने पर आपको मकर संक्रांति के दिन विशेष रूप से काली उड़द, तेल, काले वस्त्र, काले तिल, लोहे की वस्तुएं, स्टील के बर्तन, काले रंग के कंबल एवं जूते चप्पलों का दान करना चाहिए। इससे आपके शनि ग्रह के अशुभ प्रभाव कम हो जाएंगे।
राहु ग्रह के कमज़ोर होने पर आपको कोयला, नीले वस्त्र, नीले फूल, उड़द एवं लोहे की वस्तुएं व कंबल का दान करना चाहिए। केतु ग्रह के कमज़ोर होने पर काले फूल, चाकू, लोहे की वस्तुएं, छतरी, दो रंगा कंबल एवं नारियल का दान करें। इस प्रकार से हम ग्रहों के अशुभ प्रभाव को भी कम कर सकते हैं। तो यह था हमारा मकर संक्रांति पर आपके लिए एक विशेष वीडियो। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ में शेयर करना भी ना भूलें। और यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो इसे जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आपको मेरे अगले वीडियो के नोटिफिकेशन भी समय पर मिलते रहें। धन्यवाद।